हिरण बना भरत महाराज। हिरण शुकदेव गोस्वामी ने आगे कहा, मेरे प्रिय राजा, इस तरह भरत महाराज एक अनियंत्रित इच्छा से अभिभूत थे जो हिरण के रूप में प्रकट हुई थी। वो अपने पिछले कर्मों के फल के कारण रहस्यवादी योग, तपस्या और पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान की पूजा से नीचे गिर गया। राजा हिरण को पालने और पालने में इतना तल्लीन था कि वह अपनी आध्यात्मिक गतिविधियों से नीचे गिर गया। समय के साथ दुर्गम मृत्यु, जिसकी तुलना एक जहरीले सांप से की जाती है, जो एक चूहे द्वारा बनाए गए छेद में प्रवेश करता है, उसके सामने ही स्थित हो जाता है। मृत्यु के समय राजा ने देखा कि वो मृग ठीक उनके पुत्र के समान उनके पास बैठा है और उनकी मृत्यु का शोक मना रहा है। वास्तव में राजा का मन मृग के शरीर में समाया हुआ था और फलस्वरूप उन विक्षिप्तों की तरह कृष्ण भावनामृत में उन्होंने संसार, हिरण और अपने भौतिक शरीर को त्याग दिया और एक हिरण का शरीर प्राप्त किया। हालांकि एक फायदा था, यद्यपि उन्होंने अपना मानव शरीर खो दिया और एक हिरण का शरीर प्राप्त किया, लेकिन वे अपने पिछले जीवन की घटनाओं को नहीं भूले। हालांकि एक हिरण के शरीर में भरत महाराज अपने पिछले जीवन में अपनी कठोर भक्ति सेवा के कारण उस शरीर में अपने जन्म के कारण को समझ सके। अपने पिछले और वर्तमान जीवन को ध्यान में रखते हुए उन्होंने लगातार अपने कार्यों पर पश्चाताप किया। एक हिरण के शरीर में भरत महाराज विलाप करने लगे, क्या दुर्भाग्य है, से गिर गया हूँ। आत्मज्ञान का मार्ग। मैंने आध्यात्मिक जीवन में आगे बढ़ने के लिए अपने वास्तविक पुत्रों, पत्नी और घर को त्याग दिया और मैंने जंगल में एकांत पवित्र स्थान में शरण ली। मैं आत्मनियंत्रित और आत्म साक्षात्कार बन गया और मैं निरंतर भक्ति सेवा में लगा रहा। भगवान के सर्वोच्च व्यक्तित्व वासुदेव को सुनना, सोचना, जप करना, पूजा करना और याद करना। मैं अपने प्रयास में सफल रहा, यहाँ तक कि मेरा मन हमेशा भक्तिमय सेवा में लगा रहा। हालांकि मेरी व्यक्तिगत मूर्खता के कारण मेरा मन फिर से जुड़ गया, इस बार एक हिरण से। अब मैंने हिरण का शरीर प्राप्त किया है और अपने से बहुत दूर गिर गया हूँ। भक्ति अभ्यास। यद्यपि भरत महाराज ने एक हिरण का शरीर प्राप्त किया, निरंतर पश्चाताप से वे सभी भौतिक वस्तुओं से पूरी तरह से अलग हो गए। उसने इन बातों को किसी के सामने प्रकट नहीं किया, लेकिन उसने अपनी मां हिरण को कालजर पर्वत के नाम से जाने जाने वाले स्थान पर छोड़ दिया, जहां उसका जन्म हुआ था। वो फिर से शालग्राम के जंगल और पुलस्त्य और पुलहा के आश्रम में गया। उस आश्रम में रहते हुए महान राजा भरत महाराज अब बुरी संगति का शिकार न होने के लिए बहुत सावधान थे। अपने अतीत को किसी को बताए बिना वो उस आश्रम में रहे और सूखे पत्ते ही खाए। वो था बिल्कुल अकेले नहीं, क्योंकि उनके पास परमात्मा का संग था। इस प्रकार वह हिरण के शरीर में मृत्यु की प्रतीक्षा करने लगा। उस पवित्र स्थान में स्नान करके अंत में उन्होंने अपना शरीर त्याग दिया।